लाठी, जुगताराम सुथार के परिवार को दी सांत्वना व आर्थिक सहायता। जैसलमेर जिले के पोकरण क्षेत्र के लाठी में भाजपा के नेता व प्रदेश सहयोग सरपंच संघ राजस्थान सुजान सिंह हड्डा शनिवार को लाठी गांव पहुंचे। यहां उन्होंने जुगताराम के परिजनों को नकद पच्चीस हजार रुपये आर्थिक सहायता दी तथा उन्होंने मृतक के परिजनों का ढांढस बंधाया। गौरतलब है सात दिसंबर को मतदान दिवस के दौरान उपद्रवियों द्वारा तोड़फोड़, आगजनी, मारपीट के दौरान जुगताराम सुथार को भी अपनी चपेट में ले लिया था, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गए थे तथा उनकी जोधपुर में इलाज के दौरान मौत हो गई थी। उस दौरान प्रदेश सहयोग सरपंच संघ राजस्थान व भाजपा नेता सुजान सिंह हड्डा की ओर से पच्चीस हजार रुपये की सहायता राशि की घोषणा की गई थी। इस उपरांत शनिवार शाम भाजपा नेता हड्डा लाठी गांव पहुंचे। यहां उन्होंने जुगताराम के परिजनों को नकद पच्चीस हजार रुपये आर्थिक सहायता दी तथा उन्होंने मृतक के परिजनों को ढांढस बंधाया तथा हर वक्त उनके साथ देने का आश्वासन दिया। इस दौरान मेगसिह, उम्मेदसिंह, राणीदान पालीवाल, जेठूसिंह चौहान, सत्यनारायण पालीवाल, सुंदरलाल सुथार, तनसुख देवड़ा, लुणाराम सुथार सहित कई ग्रामीण उपस्थित रहे। विक्रम दर्जी की रिपोर्ट।